नमस्कार, आज हम बनाने वाले हैं मटर और रवे के अप्पे। ये बहुत स्वादिष्ट होते हैं, बहुत कम तेल में बन जाते हैं और सभी को पसंद आते हैं और इसमें ढेर सारी सब्जियों का भी प्रयोग करते हैं तो ये पौष्टिक भी हो जाते हैं। जो इसमें सामग्री चाहिए उसकी लिस्ट आप देख सकते हैं, आपकी स्क्रीन पर है और बहुत कम सामान इसमें चाहिए। और सबसे पहले मैंने देखिए इसमें रवा जो है वो नॉर्मल पानी में भिगो दिया है जो कि ये फूल जाए। इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है, हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। ये सारी सब्जियाँ इसको फाइनली चॉप कर लिया है। यहाँ पर ये मटर है, मटर में मैंने इसको उबाल लिया था, फिर हरी मिर्च, अदरक और लहसुन डालकर इसे क्रश कर लिया। इसे दरदरा पीसना है। मटर को 80 परसेंट ही बॉईल करना है और बिना पानी के उसे पीस लेना है। यहाँ पर है थोड़े से गाजर, थोड़ी सी प्याज और थोड़ी सी शिमला मिर्च, करीब टू टू स्पून सारे हैं और हरी धनिया। यहाँ पर आपको चाहिए थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा नमक और ये रही काली मिर्च। काली मिर्च से काफ़ी अच्छा स्वाद आता है। यहाँ पर मैं लाल मिर्च प्रयोग में नहीं कर ला रही हूँ, आप जब मटर पीसें तभी उसमें हरी मिर्च डाल दीजिए। यहाँ पर हमारा रवा भीग चुका है अच्छी तरह से, सब्जियाँ हमारी कट चुकी हैं। यहाँ पर मैं देखिए सब कुछ मैंने मिक्स कर दिया है। पानी ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमें इसे अप्पे बनाने हैं इसके, तो हम बहुत पतला नहीं करेंगे। आखिरी में मैं इसमें डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स, ये काफ़ी अच्छा लगता है। रेड चिली नहीं डाली है हमने। यहाँ पर ये देखिए थोड़ी सी, आप चाहे तो अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन ये जब बनता है इसका काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो आप अब इसमें आप नमक डाल दीजिए स्वाद के अनुसार। ये इससे हमारे करीब करीब पंद्रह से बीस अप्पे बनेंगे। तो इस तरह से आप मेजरमेंट ले लीजिए। ये है दो छोटी चुटकी, यानी कि एक छोटी चम्मच का भी थोड़ा सा कम सोडा है, खाने का सोडा है, और उसे मैंने नींबू निचोड़ दिया है दो से तीन चम्मच। देखिए ये ये एक्टिवेट हो गया है सोडा। अब इसमें मिक्स कर देंगे। यदि सोडा नहीं है तो आप इनो भी प्रयोग में ला सकते हैं, लेकिन बहुत कम। यहाँ पर मैंने अप्पम मेकर जो आपका घर पे होगा आप उसे ग्रीस कर लीजिए ऑयल से। यहाँ पर मैंने सिर्फ एक एक ड्रॉप ही डाला हुआ है इसमें ऑयल और गरम करने रख दिया है। अब मैं इसमें एक एक चम्मच डाल रही हूँ। यहाँ पर देखिए ये जो है वो मेरा इतने काफ़ी बड़ा है और इसमें मेरे पंद्रह से बीस अप्पम अच्छे से बन जाएंगे अप्पे। तो आप इसे अच्छे से ग्रीस कर लीजिए और इसमें आप इसे डाल दीजिए। बहुत ज़्यादा नहीं भरना है और बहुत कम भी नहीं। इस तरह से यदि आप कर लेंगे तो ये बहुत अच्छे से दोनों तरफ से कुक हो जाएंगे। यदि आप यदि इसमें ऑयल थोड़ा और ज़्यादा डालेंगे तो इसका कलर जो है और ज़्यादा अच्छा आएगा, लेकिन यहाँ मैंने बहुत कम ऑयल डाला है क्योंकि ये एक healthy breakfast है तो हम ऑयल जितना कम यूज़ करें उतना ही अच्छा है। यहाँ पर मैं देखिए सब गैस चालू हो चुका था, मैंने कर दिया था और ये गर्म है अभी। गर्म होने के बाद ही आपको डालना है, ठंडे में नहीं डालना है। यहाँ पर ये सारे मैंने इसे फिल कर दिए हैं और इसे अब हम लिड लगा के रख देंगे। बहुत ही स्लो फ्लेम पे रखना है ताकि ये अच्छे से कुक हो जाए और जले भी नहीं। और इसे मैं अब बंद करके करीब करीब तीन या चार मिनट के लिए दोनों तरफ से हमें इसे सेकना है। तो यहाँ पर ये देखिए एक तरफ से ये सिक चुका है यहाँ ये रवे का है तो रवा देखिए अच्छे से फूल चुका है। अब मैं इसे टर्न कर दूँगी और इसमें सारी सब्ज़ियाँ जो है वो हमने चॉप करके डाली है, इसलिए इसका जो क्रंची है टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए बहुत आसानी से निकल जाता है, जैसे आप लोग भी यूज़ करते होंगे, इसमें कभी कुछ चिपकता नहीं है और बिल्कुल तेल के बगैर भी ये काफ़ी अच्छा बन सकता है। इसमें आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। इसका आउटर लेयर थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाता है, लेकिन ये रवा का अंदर से है तो ये काफ़ी सॉफ्ट होता है। इसे आप पुदीने की चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं, चाय के साथ खा सकते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं ये। यदि एक मैं कहूँ, यदि एक में मेरे यदि तीन से चार यदि आप एक बार में इसे खा लेंगे ना तो आपका सुबह का ब्रेकफास्ट आपको लगेगा कि आपने कर लिया है। तो इतना जो मैं क्वांटिटी बता रही हूँ, इतना आप दो से तीन लोगों के लिए ब्रेकफास्ट के हिसाब से काफ़ी अच्छे से आप इसे बना सकते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से पलट दिया है और अब ये दूसरी तरफ से भी सिकने के लिए पूरी तरह से तैयार है। इसे हम फिर से ढक सकते हैं, ये बिना ढके भी बनाएंगे। यदि आप ढक देंगे तो ये सॉफ्ट होंगे और नहीं ढकेंगे तो ये थोड़े क्रिस्पी रहेंगे। तो मैंने इसे ढककर दूसरी तरफ से भी कर लिया है। यहाँ पर देखिए, मैंने क्योंकि दूसरी तरफ में तेल नहीं डाला है इसलिए ये पीछे से ब्राउन या गुलाबी कलर इसका नहीं आया है, ग्रीनिश कलर आया है, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी है हरी धनिया, मटर और हमने सब कुछ हरा ही डाला हुआ है। यहाँ पर देखिए ये रेडी है बन के और इसे मैंने पुदीने की चटनी के साथ सर्व किया है। तो आप भी इंजॉय कीजिए ये हेल्दी, पौष्टिक और क्विक नाश्ते की रेसिपी, और आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं, बाय बाय।